हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ की, एंड मैं वापस कहना चाहूँगा इससे हम लोग को कुछ इनडायरेक्टली हिंट भी मिल जाते हैं कि कंपनी फ्यूचर में अच्छा काम यहाँ पे कर सकती है। सो देख लेते हैं कि न्यूज़ किससे, कौन से स्टॉक से रिलेटेड है, यहाँ पे कौन सी न्यूज़ यहाँ पे स्टॉक को आगे लेके यहाँ पे जा सकती है, सारी चीज़ों को कवर कर लेंगे। बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा आज के दिन बहुत सारे वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, येस बैंक से रिलेटेड भी वीडियो बन चुका है, सो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगी। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब करना एंड फ्री स्टॉक मार्केट क्लासेस को भी फॉलो कर सकते हो। लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों जगह पे आपको मिल जाएगी। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे आर्टिकल के ऊपर, एंड जैसे मैंने कहा इस कंपनी के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे दो ज़बरदस्त खबरें हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है, जिसका जो फ़ायदा रहेगा वो फ्यूचर में हम लोग को देखने को मिलने वाला है। अभी टेम्पररी स्केल के ऊपर कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं रहेगा, लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा खासा फ़ायदा हो सकता है। सो दोस्तों, अगर हम लोग बात करें सबसे पहले ऑब्वियसली कुछ डिस्क्लेमर भी देना चाहूँगा, जैसे कि मिड कैप से जुड़ा हुआ स्टॉक है तो रिस्क तो यहाँ पे रहेगा ही, राइट। अगर आपको लगता है कि इस स्टॉक के बारे में मैं कोई अच्छा बोल रहा हूँ, ऑब्वियसली ये और एक डिस्क्लेमर कि मेरे पोर्टफोलियो में भी ये स्टॉक है, राइट। देखा जाए तो मैक्सिमम सारे अच्छे स्टॉक में जो बात करता हूँ वो मेरे पोर्टफोलियो में है, बट स्टिल आपको बोलना चाहूँगा, राइट। मिड कैप है इसीलिए मैं ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ क्योंकि मिड कैप में रिस्क रहता है। बीच में अगर मैं बात करूँ तो ये स्टॉक बहुत ही ज़्यादा माइनस मतलब नीचे चल रहा था, बट अल्टीमेटली होल्ड करने के बाद वो वापस प्रॉफिट में यहाँ पे आ चुका है एंड वापस मैं कह सकता हूँ पोर्टफोलियो को भी ज़बरदस्त इसने ऊपर लेके गया है। सो फिलहाल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो दोस्तों यहाँ पे बात हो रही है मिंडा इंडस्ट्रीज़ की। यस दोस्तों, मिंडा इंडस्ट्री में दो धमाकेदार खबरें देखने को मिल रही है एंड सबसे पहली बड़ी खबर है जो मुझे अच्छी लगती है कि कंपनी अगर अपने बिजनेस के एक्सपांशन से रिलेटेड अगर कोई खबर लेके आती है तो बहुत ही अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं दोस्तों, कंपनी ने यहाँ पे बोला है कि वो इन्वेस्ट करने वाले समवेयर अराउंड 250 करोड़ एंड ये 250 करोड़ किससे रिलेटेड है, एक्सपांडिंग बिजनेस एक्सपांशन की यहाँ पे बातें आ रही है। आप सभी लोगों को पता है मिंडा इंडस्ट्री का काम क्या है, ऑटो सेक्टर से ही जुड़ी हुई है, ऑटो एंसिलरीज जो गाड़ी हम लोग यहाँ पे देखते हैं, राइट। आप लोगों ने देखा होगा मारुति है, अशोक लेलैंड है, टाटा मोटर, तो ये सारी चीज़ें नहीं बनाती, गाड़ी के अंदर के कंपोनेंट्स रहते हैं ना, वो बनाने का काम वही ऑटो एंसिलरीज कंपनी करती है। मदरसन सुमी आप लोगों ने सुना है ना, यस राइट। सो इसको छोटा मदरसन सुमी ऐसे ही मतलब मजाकिया लैंग्वेज में भी इसको बोला जाता है। मदरसन सुमी बहुत बड़ी कंपनी है, बट ये भी कंपनी उसी बिजनेस लाइन में हम लोग को देखने को मिलती है। इसके क्लाइंट्स भी आप लोगों ने देखे होंगे, BMW, KTM, उसी के साथ साथ बजाज है, उसी के साथ साथ देखा जाए तो रॉयल इनफील्ड है, आयशर मोटर है, टाटा मोटर्स है, सारे मारुति भी है, मतलब सारे के सारे बड़े डोमेस्टिक से लेके इंटरनेशनल लेवल तक के भी बड़े क्लाइंट्स इनके आपको मिल जाएंगे। सो फिलहाल अगर मैं बात करूँ तो जैसे मैंने कहा 250 करोड़ यहाँ पे हम लोगों को एक्सपांशन के लिए कंपनी यहाँ पे खर्चा करते हुए, इन्वेस्ट करते हुए यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कंपनी एक्सपांशन के लिए जो यहाँ पे जो सारी चीज़ें यहाँ पे करने वाली है, जैसे कि अगर मैं बात करूँ मैन्युफैक्चरिंग प्लांट की, सो दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग प्लांट के लिए समवेयर अराउंड इन्वेस्टमेंट 90 करोड़ का वो यहाँ पे खर्चा करने वाले हैं एंड गुजरात में हम लोग को ये मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगते हुए देखने को मिलने वाला है। सो अलग अलग टाइप के यहाँ पे रिक्वेस्ट आ रही है कंपनी की ओर से, मतलब रिक्वेस्ट मतलब डिमांड आ रही है लाइटनिंग से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें। सो ऑब्वियसली कंपनी का काम है यहाँ पे जो डिमांड है तो उस टाइप के सप्लाई प्रोवाइड करना एंड इसके लिए यहाँ पे मिंडा इंडस्ट्री इससे रिलेटेड ये इन्वेस्टमेंट यहाँ पे कर रही है। जैसे मैंने कहा ये न्यूज़ टेम्पररी बेस के लिए नहीं, लॉन्ग टर्म वालों के लिए न्यूज़ है, क्योंकि ये जो ऑपरेशन है फिलहाल ये जो एक्सपांशन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये एक्सपेक्टेड है समवेयर अराउंड 2022 में हम लोग को ये सब कुछ कंप्लीट होते हुए देखने को मिलने वाला है एंड उसके बाद ये सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोगों को काम करते हुए देखने को भी मिलने वाली है। सो सबसे पहले अगर हम लोग ब्रेकिंग न्यूज़ की बात करें तो हम ये सारी चीज़ें मुझे बहुत अच्छी लगती है। अगर कंपनी डिमांड के हिसाब से एक्सपांशन यहाँ पे करिए, 250 करोड़ का इन्वेस्टमेंट हम लोगों को इस एक्सपांशन में लगते हुए देखने को मिलने वाला है। Then दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को पता है कि share holding pattern में हम लोग यहाँ पे देखते हैं तो मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, जहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अभी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर हम लोग आ चुके हैं, जहाँ पे आप लोगों को डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, statement showing share holding pattern of the promoter and the promoter group करके। तो यहाँ पे मैं इसके ऊपर यहाँ पे फिलहाल मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो अभी आप लोग देख सकते हैं ये प्रमोटर की लिस्ट हमारे सामने ओपन हो चुकी है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, तो आप लोग देख सकते हैं अलग अलग टाइप के ये बहुत ही बड़े Promoters है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक प्रमोटर है जो कि मिंडा इन्वेस्टमेंट लिमिटेड, अकेला ही प्रमोटर है, मतलब हम लोग कह सकते हैं नंबर्स की बात करें तो। एंड इनके पास है समवेयर अराउंड 6 करोड़ 60 लाख के आसपास, 6,60,14,960, मतलब बहुत ही हेवी क्वांटिटी है इनके पास। एंड अगर हम लोग परसेंट की बात करें सो अप्रॉक्सीमेटली 24 से 25% मिंडा इन्वेस्टमेंट लिमिटेड इस मिंडा इंडस्ट्री में क्या करती है, यहाँ पे स्टेक को ओन करती है। सो दोस्तों प्रमोटर कभी भी अगर अपनी हिस्सेदारी बढ़ाएंगे तो ये बहुत ही अच्छी बात होती है, एक इनडायरेक्टली अच्छा संकेत होता है, राइट, क्योंकि प्रमोटर को अपनी कंपनी के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होती है, उनको एक्सपांशन के प्लान्स पता होते हैं और भी बहुत सारी खबरें उनको पता होती है कि वो फ्यूचर में क्या चीज़ें करने वाली है। एंड जैसे मैं कहता हूँ अगर मेरी कंपनी है, राइट, मेरे कंपनी के शेयर्स है फॉर एग्जाम्पल SMKC, and मुझे पता है कि मैं आगे जाके रतन टाटा जी से पार्टनरशिप करने वाला हूँ, तो मेरा फॉर एग्जांपल 100 रुपये का शेयर है, तो मुझे पता है कि ये जैसे मैं अनाउंसमेंट करूंगा शेयर तो भागने वाला है, राइट। तो पहले ही हम लोग क्या करेंगे, हमारे कंपनी के शेयर्स खरीद सकते हैं। एज अ प्रमोटर की मैं बात कर रहा हूँ, तो ये हमेशा हम लोगों को ऐसे इनडायरेक्टली हिंट भी देता है कि प्रमोटर ने अगर अपने कंपनी में शेयर खरीदे तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ अच्छी खबरें हम लोगों को फ्यूचर में देखने को मिल सकती है। एंड इसी से रिलेटेड अगर मैं आप लोगों को बात दिखाऊँ तो यस दोस्तों, प्रमोटर ने यहाँ पे खुद अपने कंपनी के शेयर्स खरीदे एंड इससे रिलेटेड मैं आप लोगों को डिटेल दिखाना चाहूँगा। ये देखिए 26 मार्च को 2021, 26 मार्च 2021 मिंडा इन्वेस्टमेंट ने यहाँ पे समवेयर अराउंड 545 पे यहाँ पे 3,30,000 Shares क्या करें, परचेस किए हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो इसके पहले भी 23 मार्च को भी 2021 में यहाँ पे मिंडा इन्वेस्टमेंट लिमिटेड में समवेयर अराउंड 4 लाख Shares की क्वांटिटी खरीदी है एंड वो तभी का प्राइस था 553.15। सो हम लोग कह सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली 4 लाख एंड पहले 3.3, मतलब 7,30,000 शेयर की क्वांटिटी मिंडा इन्वेस्टमेंट लिमिटेड, मतलब कंपनी के प्रमोटर ने ही 7 लाख से भी ज़्यादा के शेयर्स खरीद के यहाँ पे रखे हुए हैं। एंड प्राइसिंग भी आप देख सकते हो, अभी की ही प्राइसिंग है 553 और you can say 545, जो कि कंपनी का प्राइस अगर आप लोग अभी देखना चाहते हो तो आप खुद यहाँ पे देख सकते हो 552 पे फिलहाल चल रहा है। सो ऑब्वियसली कंपनी ये सारी चीज़ें लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करती है, उनका विजन कोई 1-2 साल का नहीं, सालों साल का होता है। एंड जो न्यूज़ हम लोगों को यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रही है वो डेफिनेटली मिंडा इंडस्ट्री को फ्यूचर में अच्छी खासी हेल्प यहाँ पे कर सकती है। मैं अगेन कहना चाहूँगा, येस ये कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में, तो अगर आपको लगता है कि मतलब कोई भी डिसीजन लेना है तो ज़रूर अपने जो फाइनेंशियल एडवाइज़र है उसके साथ कंसल्ट करना एंड उसके बाद ही डिसीजन ले लेना। कंपनी की खासियत की अगर मैं बात करूँ तो 5 साल का चार्ट पैटर्न दिखाना चाहूँगा, जहाँ पे कंपनी ने 732% के रिटर्न्स यहाँ पे दिए हुए हैं। बीच में कंपनी अगर मैं बात करूँ तो 2018 आप लोगों को पता है, 2018-17 मतलब ये तो क्लोजिंग है दिसंबर 17, मतलब 18 से जो हम लोगों को ऑटो सेक्टर में गिरावट देखने को मिली है, बट इस कंपनी ने यहाँ पे गिरावट नहीं दिखाई, यहाँ पे कंसोलिडेशन फेज दिखाया। ऑब्वियसली यहाँ पे कोई नेगेटिव में रिटर्न्स नहीं गए, बट कंपनी ने पॉजिटिव रिटर्न्स भी नहीं दिए, मतलब जितने देने चाहिए। बट अल्टीमेटली कंपनी ने यहाँ पे चार्ट पैटर्न को खुद के संभाला एंड बाद में हम लोग को जंप भी यहाँ पे देखने को मिली थी। तो इसीलिए ये कंपनी थोड़ी सी बहुत मतलब one of my favourite company ऐसे भी आप चाहो तो बोल सकते हो। मार्केट कैप आप देख सकते हो रिस्की है, वन ऑफ my favourite बोला इसीलिए ब्लाइंडली इन्वेस्ट मत करना, हर एक की रिस्क टेकिंग एबिलिटी अलग होती है, ये भी आपको जरूर कैलकुलेट करना चाहिए। 150 बिलियन मतलब मिड कैप क्वालिटी का स्टॉक है, ये आपके दिमाग में ये बात फिट रहनी चाहिए। सो मिंडा इंडस्ट्री में अच्छी खासी हम लोगों को यहाँ पे आगे फ्यूचर में जंप देखने को मिल सकती है। मेरा बाइंग प्राइस अभी मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है क्योंकि मैंने बोनस के पहले भी इसमें बाइंग की थी। सो उसके बाद मुझे बोनस भी मिला था, उसके बाद मैं अभी भी इसमें होल्ड कर रहा हूँ एंड अच्छी खासी जंप मुझे यहाँ पे देखने को मिल रही है। जब बोनस मिला था समवेयर अराउंड वो 1500 के करीब कुछ तो गया था, सो तभी की ये वो बातें हैं। सो सिर्फ बताने का मकसद ये है दोस्तों कि मिंडा इंडस्ट्री में ये दो पॉजिटिव खबरें देखने को मिली है। उसके पहले एक हम फॉर्मेलिटी भी कर लेते हैं। 45% की डिलीवरीज 30 मार्च आज के दिन हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। अगेन कहना चाहूँगा कंपनी की बैलेंस शीट सब कुछ आपने स्टडी करना चाहिए। अगर मैं रिजर्व्स की बात करूँ तो कंपनी के पास 950 करोड़, 1183 करोड़ एंड now 1200 crore के रिजर्व्स है। ठीक है, कोई बात नहीं, रिजर्व्स एक नॉर्मल फॉर्मेलिटी होती है। कर्जे की बात करें तो यस कंपनी के ऊपर कर्जा है 21 करोड़, 339 करोड़, 490 करोड़। कर्जा होना कोई बुरी बात नहीं है, अगर कंपनी अच्छा खासा उसका यूटिलाइजेशन कर रही है तो कोई चिंता की बात नहीं है। सो ये आप लोगों ने चेक करना चाहिए क्या कंपनी प्रॉफिट दे रही है, तो उसके ऊपर भी हम लोग थोड़ी देर बाद जाएंगे। शॉर्ट टर्म में 100 करोड़ का कर्जा है, ये तो फ्लक्चुएटिंग मैनर में रहता है। एंड कैश की बात कर रहे थे तो आप देख सकते हैं 136 करोड़ का कैश भी है। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं कि कर्जे की अगर हम लोग बात करें, कंपनी का प्रॉफिट तो खराब नहीं हो रहा है, तो रेवेन्यू की बात करें तो कंपनी का इस वक्त का रेवेन्यू बहुत ही शानदार था, पिछले क्वार्टर से अच्छा था, ईयर ऑन ईयर बेसिस भी अच्छा था। चलो रेवेन्यू तो हो ही जाता है। प्रॉफिट की बात कर लेते हैं। सो दोस्तों आप खुद देख सकते हो कंपनी का प्रॉफिट फिलहाल 120 करोड़ है, जो कि लास्ट टाइम 84 करोड़ था। एंड ईयर बेसिस की अगर मैं बात करूँ तो 53 करोड़ था। सो 53 से अगर हम लोग को जंप देखने को मिल रहा है एंड पिछले क्वार्टर से भी जंप है। बीच में कोविड के कारण कंपनी समवेयर अराउंड 120 करोड़ के घाटे में थी, बट बाद में कंपनी ने अच्छा कमबैक दिखा के वापस हम लोगों को अपने ओरिजिनल पोजीशन पे आते हुए देखने को मिली है।
शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अगर आप देखना चाहते हो तो 70.79 था, जो कि 70.88 फिलहाल देखने को मिल रहा है। अभी ये दिसंबर का है, उसके बाद अभी हम लोगों को यहाँ पे मार्च का अपडेट होते हुए देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे और स्लाइटली थोड़ी सी हम लोग को एडिशनल पॉइंट्स यहाँ पे ऐड होते हुए देखने को मिल सकते हैं। मतलब प्रमोटर के पास भी 70% से ज़्यादा की शेयर्स है, ये भी एक अच्छी बात है। एंड प्रमोटर और भी शेयर्स खरीदने की कोशिश करें। फॉरेन इन्वेस्टर 11% थे, अभी 9.5% के आसपास है। DIS की बात करें तो पहले 5, 5.5 थे, अभी उन्होंने डबल कर लिया, 10% से भी 10.25% की होल्डिंग आ चुकी है। एंड पब्लिक की बात करें तो 9.25% के आसपास की होल्डिंग है। सो दोस्तों ये सब कुछ कहानी देखने के बाद मैं इतना ही आप लोगों को कह सकता हूँ कि कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए मुझे पर्सनली अच्छा लगता है ऑब्वियसली, इसलिए तो पोर्टफोलियो में ये मैं बार बार इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मिड कैप क्वालिटी का स्टॉक है एंड ये सारी चीज़ें आप लोगों ने ज़रूर स्टडी करनी चाहिए। अगेन आप देख सकते हो ये जो पीरियड था ना, ये पीरियड इसमें बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई थी, बट अल्टीमेटली जो मैं बोलता हूँ ना, टाइम देने के बाद ये भी कंपनी हम लोग के रिकवर होकर अभी ऊपर यहाँ पे आ चुकी है। सो ऑटो एंसिलरी इसमें देखा जाए तो मदरसन सुमी भी बहुत कमाल की कंपनी, मिंडा इंडस्ट्री भी बहुत कमाल की कंपनी है, बट ये कंपेरेटिवली थोड़ी सी रिस्की है क्योंकि ये मिड कैप क्वालिटी का स्टॉक है। सो अगर आपको मिड कैप क्वालिटी के स्टॉक पसंद नहीं है क्योंकि वहाँ पे वॉलेटिलिटी कंपैरेटिवली ज़्यादा रहती है, रिस्क अगर आप नहीं ले सकते तो आप चाहो तो इसको अवॉइड भी कर सकते हो। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कर देना। सो दो इंपॉर्टेंट जैसे मैंने कहा खबरें को यहाँ पे कवर किए। सबसे पहले 250 करोड़ का इन्वेस्टमेंट एक्सपांशन के लिए बिजनेस एंड कंपनी के खुद प्रमोटर ने 7 लाख से ज़्यादा के शेयर्स खरीदे। सो ज़रूर लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा प्लान यहाँ पे कंपनी कर रही होगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।